आत्मा का जो सफर है, आत्मा का जो विकास है वो शास्त्रों के हिसाब से 84 लाक योनियों से गुजरने के बाद इंसान बनती है, आत्मा मानव शरीर में आती है लेकिन मृत्यू के बाद क्या ये जरूरी है कि आप अगले बार भी आद्मी ही बनेंगे या पशूपक्षी बनेंगे क्या होता है इसके बाद देखिए जीवन काल में जो कामना हमेशा बनी रहती है उसी अनुसार व्यक्ति का जन्म होता है अगले जन्म में वैसा ही शरीर मिलता है एक राजा थे भरत जीवन भर वैराग्य में रहे लेकिन मरने के कुछ दिनों पहले उन्हें एक हिरन से प्रेम हो गया और जब मरने लगे तो उनके मन में ये भावना रह गई कि मैं तो नहीं रहूंगा इस हिरन की देख भाल कौन करेगा तो मन में चुकी हिरन का भाव था बहुत जादा प्रबल हो गया तो अगला जनम उनको हिरन का मिला पूरा एक जनम उनको हिरन का बिटाना पड़ा और फिर वो मुक्ति के मार्ग पर जा पाए तो जैसी भावना जीवन भर आपकी प्रभाव शाली होती है वैसे ही योनी में वैसे ही शरीर में आप जाते हैं मृत्यू के समय व्यक्ति के मन में जैसे भाव होते हैं उसी प्रकार की योनी मिलती है शास्त्र कहता है अंते मती सागती अंत के समय में जैसा भाव वैसा ही शरीर वैसा ही परिवार अब ज्यादा तर लोग मरते समय अपने बच्चों के बारे में पती पत्नी के बारे में घरद्वार के बारे में सोचते हैं इसलिए 90% लोग ऐसे हैं जो घूम फिरकर अपने परिवार में जनम लेते हैं परिवार के आसपासी बहुत दूर नहीं जाते हैं जो दस प्रतिशत विलक्षन लोग होते हैं जिनको मृत्यू के समय भी इश्वर का स्मरण होता है केवल वही आगे के मार्ग पर बढ़ पाते हैं वैसे कुल मिलाकर व्यक्ति दो तरह की योनियों में जाता है एक प्रेत योनी में और एक पित्र योनी में पित्र योनियों में गंधर्व, विद्याधर, यक्ष और सिध्ध योनिया होती हैं सिध्ध योनी सर्वस्रेष्ठ योनी होती है कैसी होती है यह आप जीवन में जब साधना करते हैं पूजा उपासना करते हैं तो आपके मन में आता है कि मैं बहुत सारे लोगों का भला कर प पाता तो कितना बढ़िया होता अगले जनम में वो ऐसी स्थिती में पैदा होते हैं जहां वो बहुत सारे लोगों की सहायता और देख भाल कर पाते हैं सिध्ध योनी वाले लोग इसी करम में आते हैं बहुत सारे लोग कहते हैं किसी का देहान्त हुआ वो प्रेट बन गया और कुछ लोग कहते हैं कि हमारे पित्र हैं जो हमें आशिरवाद देते हैं इनमें अंतर क्या है देखिए व्यक्ति बहुत जब जादा पाप कर्म करता है और उसके बाद मृत्यू प्राप्त करता है और उसकी तमाम इक्षाएं पूरी नहीं हुई होती हैं तो अपनी इक्षाओं की पूर्ती के लिए वो भटकता रहता है भूत प्रेत नहीं ये प्रेत योनी में जाता है आत्मा जो है वो अत्रिप्त इक्षाओं वाले मन को ले करके भटकती रहती है इसको प्रेत योनी कहेंगे ऐसे प्रेत योनी की आत्माएं अत्रिप्त रहती हैं और लंबे समय तक भटकती रहती हैं जब तक उनकी मुक्ती के उपाए ना किये जाएं अस्वाभाविक मृत्यू आत्म हत्या और दुरघटनाओं में व्यक्ति अक्सर प्रेत योनी में जाता है अला कि देखिए अस्वाभाविक मृत्यू कुछ नहीं होती जिसका समय आता है वही जाता है अकाल मृत्यू जैसा कुछ नहीं होता लेकिन ऐसा लोगों का मानना है कि जिसकी sudden death होती है ऐसे लोग प्रेतियोनी में जाते हैं और लंबे समय तक मुक्त नहीं हो पाते हैं किसी शुब कारी के व्यक्ति की मृत्यू के बाद भी जब उसका जन्म लंबे समय तक नहीं हो पाता उस लाइक शरीर नहीं मिल पाता किसी अच्छे आदमी का अच्छे इंसान का तो ऐसी आत्माएं लोगों के लिए शुब करती हैं ऐसी आत्माएं लोगों के शुब मार्ग पर ले जाने का प्रयास करती हैं और सनमार्ग दिखाती हैं, इन्हें पित्र कहा जाता है, जो आप पित्रपक्ष में पूजा करते हैं, दरसल आप पित्रों के लिए भी पूजा करते हैं, ताकि उनका अशिरवाद मिले, और अपने परिवार में अगर कोई प्रेत योनी में गया है, तो उसके मुक्त होने के उपाय भी किये जाते हैं, आपके उपर आपके पित्रों की कृपा है, यह एक सुरक्षा है और पित्रों की कृपा अगर आपके उपर है, तो हर मुश्किल से, हर कठिनाई से आपके पित्र आपको बचा लेंगे.